नमस्कार, news world india देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। कासगंज में पुलिस ने युवक की हत्या का 48 घंटे के अंदर खुलासा कर दिया है। साथ ही पुलिस ने मुखबिर की सूचना पर 3 हत्या आरोपियों को गिरफ्तार भी किया है। आपको बताते चले कि अपराधियों ने ट्रैक्टर लूट के दौरान ही युवक की हत्या को अंजाम दिया था और पुलिस को मौके से लूटा हुआ ट्रैक्टर, मोबाइल और नकदी बरामद हो गया है। अब खबर बाराबंकी से है। uttar pradesh के बाराबंकी के जिले में ही गोंडा मार्ग पर बना शुक्ला यात्री प्लाजा स्कूली बच्चों के लिए खतरा साबित हो रहा है। ये प्लाजा उच्च प्राथमिक विद्यालय शुरुवारी रामनगर के ठीक सामने बना है और ऐसे में यहाँ रोजाना परिवहन विभाग के जो बसें हैं वो आती रहती हैं और इस ग्रामीणों का कहना है कि इस प्लाजा से स्कूल जाने वाले बच्चों को खतरा है, क्योंकि यहाँ आने वाले तेजी रफ्तार बसों से किसी भी वक्त बड़ा हादसा हो सकता है। वहीं इस पूरे मामले पर ARM Barabanki ने लखनऊ परिवहन प्रबंधन को रिपोर्ट भी सौंप दी है और इस मामले पर सहायक क्षेत्रीय प्रबंधक परिवहन निगम बाराबंकी डिपो को पत्र लिखकर ग्राम प्रधान विमलेश कुमार ने कहा है कि माध्यमिक विद्यालय के सामने अवैध रूप से शुक्ला यात्री प्लाजा संचालित किए जाने के चलते विद्यालय आने वाले छात्रों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, जिसके संबंध में ग्राम प्रधान और प्रधान अध्यापक ने मुख्यमंत्री परिवहन और इसके साथ ही प्रबंधक निर्देशक को पत्र भेजकर प्लाजा हटाए जाने की मांग की है। यूपी के बलरामपुर मुख्यालय पर कई दिनों से बिजली सप्लाई बाधित होने से आक्रोशित मोहल्ला वासियों ने नगर के वीर विनय चौराहे पर जमकर प्रदर्शन किया है और जिले में आई भीषण बाढ़ के प्रकोप अब शहरी इलाकों में कम होता भी नजर आ रहा है। बावजूद इसके विद्युत सप्लाई आज 5 दिन बाद भी बहाल नहीं की गई है। लोग अंधेरे में जीने को मजबूर हो गए हैं। सिविल लाइन इलाके में बने पावर हाउस में भी पानी बाढ़ का पानी जो है वो जमा होने के कारण विद्युत सप्लाई को एहतियातन बंद कर दिया गया था, जिसके चलते भारी बारिश और बाढ़ के बीच स्थानीय लोगों को बिना बिजली की ही रात गुजारनी पड़ रही थी। लेकिन अब बाढ़ का पानी शहरी इलाकों में कम हो रहा है।
बिजली के, पानी के कैसे लोग जी रहे होंगे, उन समस्याओं को लेकर एसडीएम से बात की गई। एक तो नाव चल रही है 33,000 वाले तार के नीचे से, तो हमने कहा था इसी को हटा दीजिए। बिजली विभाग वाले कह रहे थे चल जाएगी, कहे कि नहीं गांव वाले हमको बोलते हैं, बात करते हैं, उल्टा सीधा बोलते हैं। तो क्या शहर के लोगों का नागरिक अधिकार नहीं है? इसके लिए हम लग रहे थे हमें बिजली मिलनी चाहिए। बाकी गांव के लोगों के लिए भी हम कहीं वो नहीं है, वो पूरब से नाव चलाएं, कोई जरूरत नहीं।
6 दिन हो गया ये जो नालों पे बराबर अतिक्रमण बढ़ता जा रहा है। पहले सुबह एक नदी थी, उसके बाद वो नाला हुआ, नाले के बाद जो नाली का रूप ले लिया है, आज पानी की निकास वहां नहीं है इस वजह से। लेकिन हमारा सिविल लाइन पहलवारा जो वहां भी बिल्कुल टापू बन चुका था, हम लोग व्यवस्था करके किसी तरह मोहल्ले वाले एक हफ्ते तो सब्र किए थे।
यूपी के औरैया पुलिस ने फर्जी कंपनी बनाकर करोड़ों रुपए की ठगी करने वाले गिरोह का भंडाफोड़ कर दिया है। इस मामले पर पुलिस ने 5 अभियुक्तों को गिरफ्तार भी कर लिया है। इनके पास से 4 लाख नगद, फर्जी दस्तावेज और 2 लग्जरी गाड़ियां भी बरामद की गई हैं। एसपी चारू निगम ने घटना का खुलासा करते हुए बताया है कि दिव्यापुर थाना क्षेत्र के एक व्यक्ति के लिखित शिकायत दर्ज कराई थी और भूमि धारा एर्गो फर्टिलाइजेशन शाखा बरेली के अधिकारी बनकर ये पांचों अभियुक्त उनके साथ आए और बिल्डिंग में ही सेंटर खोलने और इसके साथ ही लीडरशिप देने के बदले में 2.5 लाख रुपए जमा करा दिए और हर महीने 20,000 रुपए किराया भी देने का झांसा दिया, जिसके बाद पीड़ित ने ही लीडरशिप की सिक्योरिटी के रूप में ही 2.5 लाख रुपए आरोपियों को दे दिए, जिसके बाद ये सभी आरोपी लापता हो गए, जिसकी तलाश फिलहाल पुलिस कर रही है।
उनकी एक तहरीरी सूचना प्राप्त हुई थी। उनका ये कहना था कि कुछ लोग आए जिनके उन्होंने कुछ नाम बताए जो फर्जी नाम थे। उन्होंने बताया कि ये लोग आए, हमसे ये बताया कि आप हमें एक जगह दे दीजिए, यहाँ पे हम अपना फर्टिलाइजर्स की एक कंपनी खोलना चाहते हैं, जिससे फर्टिलाइजर और बीज इत्यादि हम किसानों को वितरण करेंगे। इतना बोलकर उन्होंने जगह मांगी, उसके लिए कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए कागज वागज तैयार किए और इसके अलावा बताया कि आप हमारे डीलर बन जाएं तो हम आपको माल उपलब्ध कराएंगे, जिसे हम आगे जो है वितरण करने की एक कंपनी खोल रहे हैं। जिस पर इन लोगों ने इनसे 2-2.5 लाख रुपए लिए। फिर इन्होंने जब पैसे वापस मांगे तो कई बार तो घुमाते रहे, बात करते रहे, उसके बाद फिर इनको गाली गलौज करके फिर उन्होंने फोन वोन बंद कर दिए। इसकी शिकायत प्राप्त हुई थी और समीचीन धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया गया। इस अभियोग के बाद कई सारे और शिकायतें आई, तो 3 और अभियोग हमारे द्वारा पंजीकृत किए गए जो सेम प्रकरण के थे। इस पर क्राइम टीम और साइबर के लोगों ने काम किया। फ्रॉड जो है पूरे बैंक स्टेटमेंट से किस तरीके से कैसे कैसे पैसा ट्रांजैक्ट हुआ।
वहीं हरदोई के हरपालपुर इलाके में एक नवजात शिशु का शव एक नाले में पड़ा हुआ ग्रामीणों ने देखा तो मामले की सूचना पुलिस को दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने नवजात शिशु के शव को कब्जे में ले लिया है और पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। अपर पुलिस अधीक्षक का कहना है कि पूरे मामले में जांच और पड़ताल की जा रही है और इस पूरे मामले में आवश्यक विधिवत कार्रवाई भी की जाएगी।
पालपुर कस्बे में नाले में एक नवजात बच्चा मिला है, जो लग रहा था कि 3 से 4 दिन पहले फेंका गया है, मृत अवस्था में मिला है। इसको पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है और इसमें और जांच की जा रही है कि ये बच्चा किसने फेंका, कहां से फेंका, और इसमें अग्रेतर विधिक कार्रवाई की जाएगी।
बीते दिनों से हो रही लगातार बारिश के कारण जहां गांव में पानी भर गया है, वहीं कच्चे मकान जल भराव की वजह से गिर रहे हैं, जिससे लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। बताते चले कि सप्ताह से लगातार बीते रात ही बारिश से ग्रामीणों का बुरा हाल है और मुसीबत उनको सामने नजर आ रही है। तहसील फतेहपुर की ग्राम पंचायत प्यारेपुर के मायाराम का कच्चा मकान गिर गया है और जानकारी ये है कि घटना के कारण ही 15 साल की लड़की के सिर पर भी चोट लगी है, जो गंभीर रूप से घायल बताई जा रही है। मथुरा में पुलिस ने ऑनलाइन ठगी के 4 सदस्यों को गिरफ्तार कर लिया है। ये अपराधी जो जगह जगह पर एटीएम कार्ड बदलकर लोगों से ठगी किया करते थे, साथ ही अपने साथियों से मिलकर जगह जगह एटीएम को पहले चिन्हित करते थे, जिसके बाद ठगी के प्लान को अंजाम दिया करते थे। मथुरा पुलिस ने चारों सदस्यों से 4 एटीएम कार्ड, 4 स्वाइप मशीन और इसके साथ ही 4 मोबाइल और 315 बोर का तमंचा और 2 जिंदा कारतूस भी बरामद कर लिया है।
देखिए, परसेंटेज के हिसाब से जिसका जो रोल होता था उस हिसाब से जो है ये पैसे को बांटता था, क्योंकि पीओएस मशीन इसी के पास होती थी और पैसा जो है यही निकालता था। ये लोग कार्ड लेकर के आते थे तो सबको उसके जैसे जैसे उनका रोल होता था उस हिसाब से पैसा बांटा जाता था।
सर, इनका कोई पिछला आपराधिक इतिहास रहा हो जिस तरीके से?
देखिए, उसकी जानकारी की जा रही है और उसका जो है हम लोग आगे इनके जो है मुकदमे में उस क्रिमिनल हिस्ट्री को भी यूज करें। देखिए, इनके पास से एक लैपटॉप, पीओएस मशीन, 4 स्वाइप मशीनें, मोबाइल फ़ोन और एक तमंचा 315 बोर का बरामद किया है।
मथुरा के अलावा कहाँ कहाँ?
वहीं संभल में बच्चे को जन्म देने के बाद महिला की उपचार के दौरान निजी अस्पताल में मौत हो गई है, जिसके बाद मृतक महिला के परिजनों ने निजी अस्पताल के डॉक्टर और कर्मचारियों पर लापरवाही बरतने का आरोप भी लगा दिया है। परिजनों का आरोप है कि महिला की हालत बिगड़ने के पर ही बावजूद इसके कि अस्पताल प्रशासन ने रेफर नहीं किया और जिसके बाद से ही महिला की मौत हो गई, ये परिजन आरोप लगा रहे हैं अस्पताल पर। और इसके साथ ही मामले के बाद परिजनों ने अस्पताल में जमकर हंगामा भी किया है। मौके पर पहुंची स्वास्थ्य विभाग की टीम ने, आपको बता दें कि अधिकारियों ने ही टीम के साथ ही निजी अस्पताल के डॉक्टरों पर कार्रवाई में सहयोग नहीं करने का आरोप लगाते हुए उच्च अधिकारियों को मामले की जानकारी भी दे दी है।
अभी पाया गया इनके यहाँ कोई रजिस्टर्ड डॉक्टर नहीं है फिलहाल। जो भी चला रहा है एक अंकित नाम का डॉक्टर है, वो उसका मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया में रजिस्ट्रेशन नहीं है, ठीक है। एक डॉक्टर नाजरा बानो है, वो BUMS है। अभी नीचे ग्राउंड फ्लोर पर काफ़ी मरीज भर्ती हैं, इनके पास फाइल नहीं है, कुछ भी नहीं है और ये हमें सपोर्ट नहीं कर रहे हैं।
पौड़ी में हुई तेज बारिश शुरू, मौसम सुहाना हो गया है और वहीं बारिश के बाद तापमान में भी गिरावट आई है। वहीं बारिश में ही किसानों की फसलों को भी काफी नुकसान हुआ है, ऐसा बताया जा रहा है। तेज बारिश के कारण आपको बता दें कि पौड़ी में मौसम जो है वो सुहावना देखने को मिल रहा है और इसके साथ ही तेज बारिश से मौसम सुहावने होने के साथ ही साथ लोगों को भी कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। सहारनपुर के नागल पुलिस ने ही भेष बदल कर लूट करने वाले शातिर गिरोह का पर्दाफाश करते हुए 4 शातिर लुटेरे को गिरफ्तार कर लिया है। सीओ देवबंद रामकरण सिंह ने बताया है कि थाना नागल पुलिस ने ही भेष बदल कर ही लूट करने वाले शातिर चोरों को जो है गिरोह को पूरे पर्दाफाश करते हुए 4 शातिर लुटेरों को गिरफ्तार कर लिया है, जिनके कब्जे से 1420 रुपए और एक तमंचा और एक जिंदा कारतूस बरामद किया गया है।
क्या बात है? नागल क्षेत्र में, थाना नागल क्षेत्र में अभी दिनांक 8/10/2022 को एक घटना हुई थी, जिसमें एक ट्रक ड्राइवर को उससे 16 से 17 हजार रुपये लगभग छीन लिया गया था। उस मुकदमे का हमारे यहाँ FIR भी रजिस्टर्ड हुआ था। मुकदमा अपराध संख्या 238/22 लिखा गया था। उसके संबंध में SSP साहब और SPRA साहब के निर्देशन में हमारी नागल पुलिस की टीम जो है लगी हुई थी कि ये इस घटना को दोबारा ऐसी कोई घटना हमारे क्षेत्र में ना हो। इसी के क्रम में जो है हमारी टीम ने कल जो है रात में जो है लगभग 2:30 से बजे के आसपास जो है 4 लोगों को जो है राधा स्वामी सत्संग के पास से गिरफ्तार किया गया।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ बस्ती पहुंचकर बाढ़ पीड़ितों का हाल जाना और बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों का भी सीएम ने हवाई सर्वेक्षण किया है। बताते चले कि बाढ़ पीड़ितों में राहत सामग्री बांटी गई है और इसके साथ ही सीएम योगी आदित्यनाथ ने जमकर जनसभा को संबोधित करते हुए कहा है कि इस समय भीषण बाढ़ से बड़ी आबादी प्रभावित हुई है। बस्ती जनपद में भी बाढ़ से लगभग 1 लाख आबादी जो है वो प्रभावित दिखाई दे रही है और इसके साथ ही बस्ती में 70 गांव बाढ़ से त्रस्त नजर आ रहे हैं। हम लोगों ने पहले से ही पर्याप्त मात्रा में राहत सामग्री की व्यवस्था की है, पर्याप्त मात्रा में धनराशि भी उपलब्ध कराई है, ऐसा सीएम योगी आदित्यनाथ कह रहे हैं।
इस समय इस भीषण बाढ़ की त्रासदी से एक बड़ी आबादी प्रभावित हुई है। बस्ती जनपद के अंदर भी लगभग 1 लाख की आबादी इससे बुरी तरह प्रभावित है। और अगर गांवों की संख्या को हम देखें तो लगभग 70 गांव इस बाढ़ से त्रस्त हैं। हम लोगों ने पहले से ही व्यवस्था की है, पर्याप्त मात्रा में राहत सामग्री और धनराशि जनपद स्तर पर उपलब्ध कराई गई है।
हर एक बाढ़ पीड़ित को, जो मेरुंड गांव है वहां पर बाढ़ पीड़ित परिवार को तत्काल 10 किलो चावल, 10 किलो आटा, 10 किलो आलू, 5 किलो लाई चना, 5 किलो लाई, 2 किलो भुना चना, 2 किलो अरहर की दाल, रिफाइंड तेल, नमक, हल्दी, मिर्च मसाले सहित दियासलाई, 5 लीटर केरोसिन, ये सभी उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं।
बेमौसम हुई बारिश से किसानों को भारी क्षति हुई है और ऐसे में सरकार ने भी किसानों को आर्थिक मदद मुहैया कराने का ऐलान कर दिया है। वहीं यूपी सरकार में शिक्षा मंत्री गुलाब देवी ने भी बयान देकर कहा है कि किसानों के नुकसान पर सरकार किसानों की पूरी मदद करेगी। आपको बता दें कि किसानों को लेकर खबर है, जहां पर ये जानकारी सामने आ रही है कि किसानों की मदद की जाएगी। बेमौसम जो बारिश हुई है जिसके कारण किसान परेशान नजर आ रहे हैं, बेमौसम हुई बारिश से ही किसानों को भारी क्षति साफ नजर आ रही है। ऐसे में सरकार ने भी किसानों को आर्थिक मदद मुहैया कराने का ऐलान भी कर दिया है। वहीं यूपी सरकार में भी शिक्षा मंत्री गुलाब देवी ने भी बयान देकर किसानों के हित की बात कही है। किसानों के नुकसान पर सरकार किसानों की पूरी मदद करेगी, ऐसा वो कह रही है।
हमारी सरकार के द्वारा चाहे सूखाग्रस्त क्षेत्र हो उसमें भी पूरी मदद की जाती है और आज जो बरसात के कारण किसानों की फसल नष्ट हो रही है उसमें भी हमारी सरकार चिंतनशील है। जिलाधिकारी के द्वारा यहाँ पर निर्देश दे दिए गए हैं, वो जायजा ले रहे हैं और किसानों के प्रति पूर्ण सहानुभूति है हमारी। हम समझते हैं कि विधाता का जो कहर ढाया जा रहा है, बरसात के माध्यम से किसानों की फसल नष्ट हो रही है, उसमें सरकार उनकी पूरी मदद करेगी।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए news world india.